और सामने बच्चा बात कर रहा है फ़ोन पर। देखते हैं मम्मी से कर रहा है, पापा से कर रहा है। क्या बात है, हाँ भावुक कर दिया। त्याग और जो समर्पण भाव है, यही आपको एक दिन विनर बनाता है।
सर हमारे शंकर जी सर हैं जो एक हमारे स्कूल के डायरेक्टर हैं।
जी।
उन्होंने एक बार मतलब सेमिनार के अंदर ये बताया था कि हमें जो फालतू की चीज़ें होती हैं ना, जो हमें इग्नोर करने वाली होती हैं, उनको अवॉइड करना चाहिए।
हाँ, उन्हें अवॉइड करना चाहिए।
फालतू में अपनी ज़िंदगी में अपना के क्या ही फ़ायदा है।
आसमानों में उड़ने का सपना तय किया है हमने, बंद कमरों में भी हौसलों को बुलंद किया है। अपने सपनों को साकार करने का साहस रखना, क्योंकि तुम्हारी तरह जुगनों ने भी अंधेरों को रोशन किया है। नमस्कार दोस्तों, मैं अतुल भारद्वाज, NAVJEEVAN SCIENCE GROUP Sikar से, और आज हम NAVJEEVAN SCIENCE GROUP की एक ब्रांच आरबीएससी स्कूल की एक हॉस्टल विजिट करवाने जा रहे हैं और यहाँ पर SELF STUDY चल रही है। और मैं आपको बता दूं दोस्तों, समय हो चुका है ग्यारह, ग्यारह बजे तक ये SELF STUDY चल रही है और हम देखेंगे कि बच्चे किस तरीके से SELF STUDY करते हैं। और बंद कमरों में यदि बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं तो वह अपने अपने सपनों को साकार करने की तैयारी में लगे हुए हैं और अपने सपनों को साकार वे तभी कर सकते हैं जब उनकी पढ़ाई मजबूत हो, उनकी पढ़ाई में वो डेडिकेशन दिखे, वो SELF MOTIVATION दिखे, वो सेल्फ डिसिप्लिन दिखे। तो आइए हम चलते हैं और बच्चों से पूछते हैं कि उनकी तैयारी किस तरीके से चल रही है, क्योंकि टेंथ और ट्वेल्थ की बोर्ड की एग्ज़ाम्स भी बहुत नज़दीक आ रही है। तो बच्चों की बहुत ही बेहतरीन तैयारी और देखते हैं कि वे किस तरह से अपनी प्रिपरेशन कर रहे हैं। अब हम हॉस्टल के मेन गेट से एंट्री कर रहे हैं और यहाँ देख सकते हैं ये रिसेप्शन एरिया है पूरा। रिसेप्शन एरिया में यहाँ पर विजय जी बहुत बहुत मुस्तैद हैं विजय जी यहाँ पर। और सीसीटीवी कैमरा आप यहाँ देख सकते हैं, हर बच्चे की पूरी तरीके से मॉनिटरिंग की जाती है। जय हिंद, जय हिंद आत्माराम जी, और कैसे हैं?
ठीक है सर।
और ये आत्माराम जी बड़े मुस्तैद हैं, जितनी भी विजिटर्स यहाँ पर आते हैं उनका पूरा यहाँ ब्यौरा लगता है, पूरा यहाँ पर नोट किया जाता है कि कौन यहाँ पर आए हैं। आगे से आप देख सकते हैं ये पूरा कॉरिडोर, और यहाँ से सीढ़ियों से हम बिल्कुल फर्स्ट फ्लोर चलेंगे। नमस्कार अशोक सिंह जी, हमारे बहुत ही बेहतरीन वार्डन है और ये पूरी जानकारी रखते हैं। यहाँ पर हर बच्चे की या डिटेल्स देख सकते हैं, वो प्रेजेंट है एब्सेंट है, ये पूरी डिटेल्स यहाँ पर रजिस्टर में मेंटेन करे हुए हैं। और ये देखिए कॉरिडोर आप देख सकते हैं, बिल्कुल शांत कॉरिडोर है। यहाँ पर पढ़ाई चल रही है बच्चों के अलग-अलग रूम्स में और सामने सीसीटीवी कैमरास देख सकते हैं जिसमें हर वक्त हर पल की जानकारी बच्चे की मिलती रहती है। उसकी मॉनिटरिंग पूरी बहुत अच्छे तरीके से की जा सकती है।
नमस्ते नमस्ते बेटा, नमस्ते। और कैसी पढ़ाई चल रही है?
सर एकदम मस्त चल रही है।
तैयारी एकदम ज़ोरों पर है।
Yes sir.
चलिए, क्या नाम है आपका?
अंकित गढ़वाल है सर।
अंकित, कौन सी क्लास में?
Sir tenth standard.
टेंथ में है। और आप बेटा?
Tenth standard.
टेंथ में है। तो आ, आपका सबसे पहले ये बताएं कि जो शेड्यूल है वो कैसा है, क्या रहता है आपका मॉर्निंग में उठने का?
सर सुबह पाँच बजे के सर वार्डन सर जो होते हैं उठा देते हैं एकदम टाइम में।
पाँच बजे आप उठ जाते हैं?
हाँ, फिर उसके बाद में नहाना धोना होता है, फिर नाश्ते का टाइम हो जाता है, नाश्ता करके आते हैं।
जी। हम्म।
फिर इतने में मतलब बैग वैग पैक किया, इतने में एक्स्ट्रा क्लास का हमारा टाइम हो जाता है, टेंथ की अलग से एक्स्ट्रा क्लास लगती है हमारी।
हम्म। अच्छा, एक्सेस एक्स्ट्रा क्लासेस भी लग रही है।
जी सर।
ओके।
और फिर एक्स्ट्रा क्लास में जाते हैं, फिर शाम को जब पाँच बजे आते हैं हम, क्योंकि वैसे छुट्टी तीन बजे हो जाती है, लेकिन एक्स्ट्रा क्लास और लगती है हमारे टेंथ वालों की, हॉस्टल वालों की अलग से, ताकि हमारी और अच्छी प्रिपरेशन हो और हमारा जो पढ़ाई है वो डिस्टर्ब ना हो।
हम्म हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म हम्म।
टीचर स्पेशली हमारी एक्स्ट्रा क्लास लेते हैं और एक एक डाउट क्लियर करते हैं।
हम्म।
फिर हम जैसे यहाँ पे आते हैं, नाश्ता वास्ता करते हैं शाम का, फिर थोड़ा रेस्ट लेते हैं, फिर सात बजे के लगभग हम खाना खाते हैं।
हम्म हम्म।
सात बजे तक हमारा खाना वाना कंप्लीट हो गया, सात बजे बैठते हैं हम पढ़ाई के, फिर कंटिन्यूसली पढ़ाई चलती है।
सात बजे कंटिन्यू पढ़ाई चलती है, तो उसका क्या फ़ायदा होता है SELF STUDY करने से?
सर SELF STUDY में जो भी हमने पूरे दिन भर जो भी पढ़ा है या पूरे साल अभी तक हमने जो भी पढ़ा है उसको सारे को रिवाइज़ कर लेते हैं हम।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
अब जैसे हमारा प्री बोर्ड अभी संस्कृत का आएगा तो उसकी हम प्रैक्टिस कर रहे हैं।
हम्म।
अभी सर भी आए थे थोड़ी देर पहले, उन्होंने भी अभी हमें चेक किया कि हम क्या पढ़ रहे थे क्या नहीं पढ़ रहे थे।
हम्म हम्म।
तो चार हमारे मेरे डाउट भी थे संस्कृत में, तो उनसे मैंने वो भी पूछा तो उन्होंने वो सारे सोल्व करके गए अभी।
हम्म। बिल्कुल। सॉल्व करके गए हैं। और ये क्या चीज़ है?
सर अभी मतलब थोड़ा मैथ्स का टाइम हो गया था मेरा, हर सब्जेक्ट को मतलब टाइम देना ज़रूरी होता है, तो मैंने पहले संस्कृत को दिया, अभी मैथ्स का टाइम था तो मैंने मैथ्स में फॉर्मूला लिख लिख के याद कर रहा हूँ।
हाँ। हम्म, बिल्कुल। तो अच्छा, आपके पास ये मार्कर है, ये मार्कर से पूरा आप इस तरीके से इसको लिख लिख के यहाँ पर याद करते हैं, पूरा सॉल्व करते हैं।
जी सर।
जो भी मैथ्स के फार्मूलाज है, मैथ्स के जो क्वेश्चन है उनको सॉल्व करते हैं यहाँ पर। वेरी गुड। आपका मेन सब्जेक्ट, आपका सब मतलब फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है?
सर मैथमेटिक्स ही है।
क्या सपना है?
सर आई I T N.
आईआईटीएन बनने का सपना है।
जी सर।
तो बिल्कुल आप बंद कमरों में पढ़ाई कर रहे हैं और आपके हौसले बिल्कुल बुलंद हैं। और मैं एक चीज़ और देख रहा था जब मैं एंट्री किया था, तो ignore the useless things, positive thinking, ये बहुत अच्छी चीज़ आपने लिखी हुई है। तो ये क्या है, इसका मतलब क्या होता है?
सर हमारे शंकर जी सर हैं जो एक हमारे स्कूल के डायरेक्टर हैं, उन्होंने एक बार मतलब सेमिनार के अंदर ये बताया था कि हमें जो फालतू की चीज़ें होती हैं ना, जो हमें इग्नोर करने वाली होती हैं, उनको अवॉइड करना चाहिए।
जी। हाँ। उन्हें अवॉइड करना चाहिए।
फालतू में अपनी ज़िंदगी में अपना के क्या ही फ़ायदा है।
और आपकी वैसे हॉबीज़ और क्या क्या है?
सर हॉबीज़ मेरी सिंगिंग है सर।
हॉबीज़ क्या है? सिंगिंग है, आपको सिंगिंग करना अच्छा लगता है। जब आप थोड़े से फ्री रहते हैं, कूल माइंड रहते हैं, थोड़ा सा क्या होता है, इतना हेक्टिक पीरियड रहता है आपका, हेक्टिक शेड्यूल रहता है, तो उस बीच में आप थोड़ा सा रिलैक्स होने के लिए क्या करते हैं, गाना गाते हैं। तो आज हमारे बीच कुछ दो गुनगुना देंगे?
जी सर। ज़रूर सर। ओ जीना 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 रे उड़ा गुलाल माही तेरी चुनरिया लहराई, जीना जीना रे उड़ा गुलाल माही तेरी चुनरिया लहराई।
क्या बात है, हाँ भावुक कर दिया, माँ की याद आती है।
जी सर आती है बहुत।
लेकिन बिल्कुल अगर माँ का सपना पूरा करना है तो आपको अपनी जितनी भी ख्वाहिशें हैं उनको त्याग करना पड़ता है और आपका ये त्याग और जो समर्पण भाव है यही आपको एक दिन विनर बनाता है।
जी सर हमें नहीं लगता कि हम हॉस्टल में हैं, हम तो आराम से मस्ती से पढ़ते हैं आराम से। हमें नहीं लगता ऐसा कि हम बंद कमरे में नहीं, ऐसा बिल्कुल भी फील नहीं होता सर।
एक घर जैसा माहौल लगता है।
जी सर एकदम शांति मिलती है हमें हॉस्टल में जब कोई डिस्टर्बेंस नहीं है हमारे, मतलब एकदम शांति का माहौल है यहाँ पे पढ़ने के लिए।
और इस इस तरीके का माहौल अगर होता है तो वाकई में पढ़ाई करने का मन भी करता है। और मैं आपको बता दूं कि क्लास ट्वेल्थ के अंदर कुछ याद है हाईएस्ट मार्क्स लेके आए थे आप, वो मोटिवेशन है आपके वो?
जी सर वो आकाश चौधरी जो आरबीसी के थे, तो वो मतलब मोटिवेशन ही है सबके लिए ही कि उन्होंने इतनी बड़ी मुकाम हासिल की है।
हाँ। हम्म हम्म। उनका मैंने इंटरव्यू लिया था तो उन्होंने एक बात कही थी, आकाश चौधरी ने 99 परसेंट लेके आए थे। उन्होंने बोला था सर मैं मोबाइल तो बिल्कुल नहीं देखता था और नवजीवन के अंदर मैंने SELF STUDY से इतना बढ़िया लगा मुझे SELF STUDY करके वहाँ पर, और उससे मैंने बहुत कुछ सीखा और वहीं से ही रात को हम जगते थे और हम SELF STUDY करते थे, उससे बहुत फ़र्क पड़ा। और अब मैं ये चाहूँगा कि आप भी बहुत अच्छे मार्क्स कवर करें और अपनी माँ का नाम रोशन करें, ठीक है। और आपका नाम?
चेतन सैनी सर.
चेतन, आपका ये सिटिंग है और ये मैं चार्ट देख रहा हूँ, ये किस चीज़ का चार्ट है?
सर फिजिक्स फार्मूलाज का चार्ट है सर।
फिजिक्स फार्मूलाज का चार्ट है, तो ये लगाने से क्या फ़ायदा होता है?
सर हम इनको इजी वे में याद कर सकते हैं सर।
ये बार बार आपके दिमाग में, जहन में रहते हैं आपके,
यस सर। सर उठते बैठते हर वक्त इन पर नज़र पड़ती रहती है सर।
इन पर नज़र पड़ती रहती है तो आपको ये हमेशा दिमाग में रहते हैं।
याद रहेगा। Yes sir.
चलिए, आपका सपना क्या है?
Sir I I T N.
तो इसके लिए और क्या-क्या प्रिपरेशन करना पड़ेगी आपको ट्वेल्थ के बाद में, और क्या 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 मेहनत करेंगे आप?
सर मैं मैथ्स सर मेरा फेवरेट सब्जेक्ट है।
हम्म।
सर उसके अंदर सर मैं अभी से थोड़ी बहुत प्रिपरेशन कर रहा हूँ सर आर डी शर्मा से।
हम्म। हम्म।
और सर मैं अब ट्वेल्थ के बाद सर मेरे भैया इटली के अंदर इंजीनियर हैं तो सर उन उन्होंने मेरे को यस सर.
हम्म, हम्म। आपको मोटिवेट किया था कि आप आईआईटी करें और उसके बाद और आगे जा सकते हैं।
Yes sir.
चलिए, बहुत अच्छी आप लगन आपकी बनाए रखें, ठीक है, थैंक यू.